धीरूभाई अंबानी जब मुंबई आए थे तो उनके जेब में बस 500 रुपए का नोट था, पर जब उनकी मौत हुई तब तक उन्होंने 75,000 करोड़ की एक कंपनी खड़ी कर दी थी, जिसको आज हम रिलायंस के नाम से जानते हैं। तो इस स्टोरी से एक बात तो साफ हो जाती है कि सिर्फ पैसों से बिजनेस नहीं किया जाता। अगर आपके पास पैसे नहीं भी हैं लेकिन आपके पास रिक्वायर्ड स्किल्स, एक्सपीरियंस और अच्छा नेटवर्क है, तब भी आप बहुत कम पैसे या बिना पैसों के एक सक्सेसफुल बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। आज के इस video में हम आपको कुछ ऐसे ऑफलाइन और ऑनलाइन Business ideas बताएंगे जिसके थ्रू कोई भी इंसान कम समय में अच्छी और स्टेबल अर्निंग कर सकता है। सबसे पहले बात करते हैं कुछ ऑनलाइन Business ideas की, जिनके थ्रू आप बिना एक पैसा खर्च किए अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो। Number 1, YouTube channel. देखो, जब बात आती है ऑनलाइन पैसे कमाने की तो सबसे बेस्ट तरीका होता है सोशल मीडिया से अर्न करना। सोशल मीडिया में सबसे ज्यादा पॉपुलर हो रहा है यूट्यूब, क्योंकि लोग फोटोज या टेक्स्ट के मुकाबले वीडियोस देखना ज्यादा प्रेफर करते हैं। यूट्यूब का monthly user base around 2.6 billion है, जो कि फेसबुक के 2.9 बिलियन के बाद सबसे ज्यादा है और हो सकता है कि आने वाले समय में फेसबुक को भी ये पीछे छोड़ दे। ऐसे में अगर आप अभी 2022 में भी अपना YouTube channel शुरू करते हो तब भी आप उसको एक प्रॉफिटेबल बिजनेस में कन्वर्ट कर सकते हो। मुझे ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि YouTube ने कितने लोगों की जिंदगी बनाई है ये सब आप लोग अच्छे से जानते हो। YouTube channel start करने के लिए आपको कोई हाईटेक गैजेट्स की जरूरत नहीं है। आजकल स्मार्टफोन से सब कुछ मैनेज हो जाता है। चैनल उसी बारे में बनाएं जिस फील्ड में आपको अच्छी जानकारी हो। कंटेंट ऐसा बनाएं जिससे लोग कुछ जाने, कुछ सीखे और वो भी बिना बोर हुए। YouTube channel आप फ्री ऑफ कॉस्ट ओपन कर सकते हो। YouTube से पैसे आपको तब मिलते हैं जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है। चैनल मोनेटाइज तब होता है जब आपके सब्सक्राइबर्स 1000 या उससे ज्यादा हो और आपके चैनल का कुल वॉच टाइम 4000 घंटों से ज्यादा होता है। एक बार आपका चैनल पॉपुलर हो जाता है तो आपको बड़े ब्रांड्स के साथ काम करने का मौका भी मिलता है। तो अगर आपको ऑनलाइन पैसे कमाने हैं तो यूट्यूब सबसे बेस्ट ऑप्शन है। Number 2, refer and earn. PayPal आज one of the most popular money transfer app है, पर इसके पीछे पेपाल की एक बहुत ही पावरफुल स्ट्रेटजी छुपी हुई है। दरअसल जब पेपाल लॉन्च हुआ तो मार्केट में ईबे जैसे मनी ट्रांसफर टूल्स पहले से ही अवेलेबल थे। तो अपने कॉम्पिटिटर्स से आगे निकलने के लिए पेपाल ने रेफरल इनकम का एक मेथड स्टार्ट किया। इस मेथड के मुताबिक जो भी पर्सन पहली बार पेपाल पर अकाउंट ओपन करता है उसको 1400 रुपए मिलते थे, और अगर आप अपने किसी फ्रेंड को रेफर करते हो और वो अपना पेपाल अकाउंट ओपन करता है तो आपको फिर 1400 रुपए मिलते थे। उस रेफरल मेथड की वजह से बहुत से लोगों ने पेपाल को डाउनलोड किया, उसको रेफर किया और इसी वजह से आज पेपाल मनी ट्रांसफर ऐप में सबसे ज्यादा पॉपुलर और ट्रस्टेड कंपनी है।
अब आप बिना पैसे के पेपाल जैसा बिजनेस तो नहीं कर सकते, पर आप रेफरल एंड अर्न, जिसे एफिलिएट मार्केटिंग भी कहते हैं, इसका बिजनेस तो बिना पैसों के स्टार्ट कर सकते हो। जी हाँ, पेपाल ने जो रेफर एंड अर्न का प्रोग्राम रन किया, इससे पेपाल का तो फायदा हुआ ही, पर कई लोगों ने इस प्रोग्राम से 1 करोड़ रुपए तक कमाए सिर्फ पेपाल को रेफर करके। देखो, आज के टाइम में हर कंपनी का एक रेफरल प्रोग्राम होता ही है। जैसे अपस्टॉक्स, जो कि एक स्टॉक इन्वेस्टमेंट ऐप है, वो आपको एक अकाउंट ओपन करवाने के अभी के समय में 300 रुपए दे रहे हैं। ये प्राइस चेंज होता रहता है। एक टाइम पर अपस्टॉक पर अकाउंट ओपन करवाने के 1200 रुपए दे रहा था, तो आप सोच सकते हो कि लोगों ने कितने कमाए होंगे। अमेजॉन, क्लिक बैंक और ब्लू होस्ट जैसी कंपनीज के रेफरल प्रोग्राम सबसे ज्यादा पॉपुलर हैं। ये काम आप अपने फोन से आसानी से कर सकते हो। और अगर आपको एफिलिएट मार्केटिंग पे डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो आप वीडियो पे कमेंट करो, अगर ज्यादा कमेंट आएंगे तो मैं इस पर डिटेल्ड वीडियो जरूर बनाऊंगा। Number 3, Instagram page. YouTube के बाद सबसे बड़ा मंथली यूजर बेस है Instagram का, जिसके 2 बिलियन से भी ज्यादा मंथली यूजर हैं। सेम एज यूट्यूब, यहां भी आपको कंटेंट पोस्ट करना है जिसके थ्रू आप अपनी एक अच्छी फॉलोइंग बना पाओगे और पैसे कमा पाओगे। Instagram यूट्यूब के कंपैरिजन में ज्यादा इजी रहता है क्योंकि यूट्यूब पर आपको लॉन्ग वीडियोस पोस्ट करना होता है जिसके बनाने में ज्यादा टाइम और एनर्जी लगता है, पर Instagram पर आप शॉर्ट रील्स सिंपल पोस्ट करके भी ऑडियंस को एंगेज कर सकते हो। Instagram पर थोड़ी रिसर्च करने के बाद मैंने देखा है कि कुछ पेजेस तो ऐसे भी हैं जो सिर्फ फोटोज और कारोसेल्स ही पोस्ट करते हैं और तब भी उनकी रीच लाखों में है और फॉलोअर्स भी। Instagram से आप अपनी एक फॉलोइंग बिल्ड करते हो तो दूसरे लोग या कोई कंपनी आपको उनका प्रोडक्ट या सर्विस प्रमोट करने के पैसे देते हैं। इसको पेड प्रमोशंस भी कहते हैं। ये Instagram से अर्न करने का सबसे मेन मेथड है। दूसरा तरीका यह है कि जिन लोगों को Instagram पर ऑडियंस तो बिल्ड करना है पर उनको कंटेंट बनाना, SEO करना, हैशटैग या रिसर्च करना या कंटेंट रिसर्च ये सब नहीं आता, तो ऐसे लोग आपको उनका अकाउंट हैंडल करने को देते हैं और बदले में आप उनसे चार्ज करते हो। और अब तो Instagram पर मोनेटाइजेशन का भी सिस्टम आ गया है जो पहले नहीं था। यानी कि अब अगर कोई आपकी रील्स देखता है तो उस रील्स को प्ले करने से पहले एडवर्टीजमेंट दिखाया जाएगा और उसके बदले में आपको यानी क्रिएटर को पैसे मिलेंगे। Instagram अपने दूसरे बिजनेस को प्रमोट करने का भी अच्छा तरीका है। जैसे अगर आपका यूट्यूब चैनल है तो आप Instagram पर उसी चैनल का शॉर्ट कंटेंट डालकर ऑडियंस को अपने यूट्यूब चैनल पर भेज सकते हो और आप दोनों ऐप्स से फायदा ले सकते हो। अब बात करते हैं कुछ ऑफलाइन आइडियाज की जो बहुत ही सिंपल है और कोई भी इंसान इसे आसानी से स्टार्ट कर सकता है। Number 1, fruit shop. फल खाना हर कोई पसंद करता है, चाहे वो बच्चा हो या बूढ़ा, क्योंकि फल खाने में अच्छे भी लगते हैं और हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। गर्मियों के सीजन में तो फल बहुत ही ज्यादा बिकते हैं, खासकर आम।
तो अगर ऐसे में आप एक सही लोकेशन पे अपनी एक छोटी सी फ्रूट शॉप ओपन कर लेते हो तो आराम से महीने के 15 से 20 हजार रुपए कमा सकते हो। अगर दुकान नहीं ले सकते हो तो ठेला भी लगा सकते हो। अगर शर्म लगती है कि मैं ठेला कैसे लगाऊंगा तो आप बिजनेस नहीं कर सकते। वॉशिंग पाउडर निरमा के फाउंडर कृष्णा भाई पटेल ने जब निरमा की शुरुआत की थी तब वो अपने घर के आंगन में ही पाउडर बनाते थे और उसको खुद ही पैक करते थे और अपनी साइकिल पर रखकर घर घर बेचने जाते थे। और उन्हीं कृष्णा भाई पटेल ने निरमा को 2500 करोड़ की कंपनी बना दिया। और 2013 में उन्हीं कृष्णा भाई पटेल ने 40 करोड़ का प्राइवेट हेलीकॉप्टर खरीदा जो कभी साइकिल पर निरमा बेचा करते थे। तो इस कहानी से यह साफ होता है कि शुरुआत भले ही छोटी हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। अगर आप काम करोगे तो आपका छोटा बिजनेस भी बड़ा बन जाएगा। तो अगर आपके पास फ्रूट शॉप खोलने के पैसे नहीं है तो ठेला लगाओ। ठेला लगाने का एक फायदा यह भी है कि आप कहीं भी ले जाकर बेच सकते हो। फल उतने ही खरीदो जितने बेच पाओ। शुरू में छोटे से शुरू करना चाहिए। इसका जीता जागता एग्जाम्पल मैंने खुद देखा है। मेरे लोकेलिटी में 3 साल पहले एक बंदा ठेले पर फल बेचता था। एक साल में उसने अपनी दुकान ले ली। वहां वो फ्रूट्स के साथ चिप्स और कोल्ड ड्रिंक्स भी बेचने लगा और अभी पिछले महीने ही उसने 50 लाख का प्लॉट भी लिया है। अब अगर आपको ये लग रहा है कि मैंने तो कहा था कि फ्री में बिजनेस करोगे, तो देखो इस बिजनेस में आपको 4000 से भी कम रुपए लगेंगे। हो सकता है कि और भी कम लगे और इतने पैसे तो लोग यूं ही उड़ा देते हैं। तो अगर उतने में आपका बिजनेस शुरू हो रहा है तो क्या बुराई है। फल आपको होलसेल मार्केट में जाकर लाना होगा। अच्छे से मोल भाव करोगे तो हो सकता है कि सस्ते में मिल जाए और फल ज्यादा महंगे नहीं मिलते, तो आराम से कम बजट में भी ये बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। अपना दुकान ठेला ऐसी जगह लगाना जहां भीड़ रहती है, जैसे कोई चौराहा, रेलवे स्टेशन। आप फलों के साथ साथ उनका जूस भी बेच सकते हो। गर्मियों में लोग जूस पीना ज्यादा पसंद करते हैं। धीरे धीरे आप एक ठेले से 2 ठेला ले सकते हो और अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हो। ठेला लगाने में कोई शर्म की बात नहीं है, बल्कि बेरोजगार बैठे रहने में शर्म की बात है। नरेंद्र मोदी जी खुद भी चाय बेचा करते थे और आज वो 140 करोड़ की आबादी वाले देश के प्रधानमंत्री हैं। अब आते हैं अगले ऑफलाइन बिजनेस आइडिया पर, जो है बुक स्टोर। किताब को इंसान का सबसे अच्छा दोस्त कहा जाता है, क्योंकि किताबों से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। बहुत से लोगों को रीडिंग का शौक होता है, इसलिए बुक्स को बेचने का बिजनेस भी काफी फायदेमंद हो सकता है। अगर आपके पास पहले से ही किताबें हैं जो अच्छी हालत में हैं तो आप उनको भी बेच सकते हो। अगर दुकान लगाने के पैसे नहीं है तो ठेला लगाओ। बुक्स तो आप बिना ठेले के भी बेच सकते हो। किसी बैग में बुक को रख लो और पब्लिक एरिया जैसे railway station, bus station, schools के बाहर किताबों को बेचना शुरू कर दो। होलसेल मार्केट से आपको किताबें काफी सस्ते रेट में मिल जाएंगी और आप उन्हें अच्छे प्रॉफिट के साथ लोगों को बेच सकते हो। इसे नेक्स्ट लेवल पर ले जाना है तो होलसेल मार्केट में कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बुक्स सस्ते में खरीदो और OLX और क्विकर जैसी साइट्स पे इन्हें अपना प्रॉफिट लगा के बेचो। ऐसी बुक्स से स्टार्ट करना जो पॉपुलर हैं, जैसे चेतन भगत की बुक्स, RS Agarwal की मैथ्स और रीजनिंग, ल्यूसेंट की GK book etcetera. इस बिजनेस को हम बुक रीसेलिंग भी कह सकते हैं। ऑफलाइन पैसे कमाने का तीसरा तरीका है गिव ट्यूशन एंड कोचिंग्स। जो भी काम आप अच्छे से कर लेते हो, जैसे अगर आप क्रिकेट में अच्छे हो तो आप छोटे बच्चों को क्रिकेट की कोचिंग दे सकते हो। आप किसी पार्टिकुलर सब्जेक्ट की भी कोचिंग दे सकते हो, जैसे इंग्लिश, मैथ्स। कोचिंग के बल पर ही फिजिक्स वाला जैसी कंपनीज आज 8700 करोड़ तक का टर्नओवर कर पाई हैं।
अलख पांडे जो कि फिजिक्स वाला के सीईओ हैं, वो जब हाई स्कूल में थे तो वो खुद अपने से छोटे बच्चों को कोचिंग पढ़ाया करते थे ताकि वो अपने माँ बाप को फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकें। अलख फिजिक्स पढ़ाया करते थे। आपको जो पसंद है वो आप पढ़ा सकते हो। पहले अपने घर पे पढ़ाओ, एक बार आपके पास अच्छे खासे स्टूडेंट्स हो जाते हैं तो आप अपना कोचिंग सेंटर भी खोल सकते हो। आप अपनी क्लासेस को यूट्यूब पे भी डाल सकते हो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आपको देखें और जानें। अलख पांडे ने भी यूट्यूब से ही फिजिक्स वाला की शुरुआत की थी और आज उनके यूट्यूब पे 7 मिलियन से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। पैसे कमाना कोई मुश्किल काम नहीं है अगर आपके पास स्किल्स है और करेज है छोटे मोटे काम भी करने का। तो ये थे कुछ तरीके जिनसे आप ऑनलाइन या ऑफलाइन पैसे कमा सकते हो, वो भी बहुत कम या बिना पैसों के। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मैं ऐसे ही business, money making and financial education से रिलेटेड वीडियोस डालता रहता हूं। मिलता हूं अगले वीडियो में। Thanks for watching.